क्या गाइस आप में से ऐसे बहुत से लोग हैं जो लोग काफ़ी टाइम से इंडियन टू व्हीलर मार्केट में एक ऐसी बाइक का इंतज़ार कर रहे थे जो कि मल्टीपर्पज़ के लिए यूज़ कर सके, जिसे हम लोग अपने डेली वर्क के लिए यूज़ कर सके, चाहे वो कोई एक ऑफ़िस गोइंग पर्सन हो या फिर एक कोई कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हो या फिर कोई एक आम आदमी ही क्यों ना हो। I am damn sure ये तीनों ही कैटेगरी के लोग एक ऐसी बाइक का इंडियन टू व्हीलर मार्केट में काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे थे किसी ब्रांड के तरफ़ से एक ऐसी बाइक मिल जाए जिसमें उन्हें परफॉर्मेंस भी मिले, लुक्स भी उस बाइक के अच्छे हो और उस बाइक को मल्टीपर्पज़ के लिए भी यूज़ कर सके और उसमें जो माइलेज है वो भी बहुत ही अच्छा मिले। क्योंकि हम एक इंडियन है, हमें बाइक के लुक से ज़्यादा उस बाइक की प्राइस और उस बाइक का माइलेज ज़्यादा मैटर करता है। आज भी इंडियन टू व्हीलर मार्केट में कोई भी एक आम आदमी एक नई बाइक देखता है तो वो सामने वाले से सिर्फ़ एक ही सवाल उससे पूछता है कि कितना देती है। और इसी क्वेश्चन को सीरियस नोट पर लेते हुए Bajaj वालों ने फाइनली लॉन्च कर दी है उनकी ऑल न्यू सिटी 125X और यही वो बाइक है जो तीनों कैटेगरी की जितनी भी रिक्वायरमेंट्स है सभी को फुलफिल करती है। और Bajaj वालों ने यहाँ पर बहुत ही बढ़िया काम किया है इस बाइक के लुक्स में, इसकी परफॉर्मेंस में, वो सभी हम इस वीडियो में आज बात करेंगे। इसकी इंजन स्पेसिफिकेशन, इसके लुक्स के बारे में, इसके परफॉर्मेंस के बारे में, इसकी प्राइस के बारे में, माइलेज के बारे में, ईच एंड एवरीथिंग आपको इस बाइक के बारे में आज इस वीडियो में पता चल जाएगा। और इस वीडियो के बाद आपको और कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मेक श्योर आप लोग वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देख लेना ताकि आपसे कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना हो। तो चलिए without wasting of any time let's rest this video. तो सब
Let's go. Time to grind, get inside your mind. Yeah, we working overtime. That's the only way to climb. We gon' make it in our prime. Signing on the dotted line, cashing checks left and right. That's the way I'm living life. Uh, I feel alive when I got a goal in sight. Chip away, I gotta fight. Ain't nobody else in sight. Man, I think I see the light. Yeah, that shit is so bright. Follow me, I got the guide. See you on the
तो सबसे पहले बात करते हैं इस बाइक के लुक्स के बारे में। तो गाइस इस बाइक का जो लुक है वो अपने आप में ही एक यूनिक है। इस तरह का लुक आपको किसी भी अदर 125 सीसी सेगमेंट में नहीं देखने मिलता है। और इस बाइक की जो फ्रंट की हेडलाइट्स है वो तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। और Bajaj वालों ने यहाँ पर एक बहुत ही अच्छा काम किया है कि नॉर्मली आपने देखा होगा इस तरह की डिज़ाइन की जो बाइक्स है उनकी हेडलाइट्स में कोई प्रोटेक्शन नहीं रहता है और थोड़ी भी यहाँ वहाँ कोई टक्कर लगी तो उनकी हेडलाइट्स डायरेक्टली ब्रेक होती है। लेकिन Bajaj वालों ने इसकी प्रोटेक्शन का पूरा पूरा ध्यान रखा है और हेडलाइट्स की यहाँ पर आप लोग ये जो देख रहे हो ये हेडलाइट्स को कंप्लीटली प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है और जो बाइक के लुक है वो भी कहीं से कोई खराब नहीं लग रहे हैं, बल्कि ये जो प्रोटेक्शन है ये बाइक के लुक्स को थोड़ा इनहेंस ही कर रहे हैं। बाकी साइड की जो प्रोफाइल है गाइस, साइड से ये बाइक काफी बड़ी लगती है। इसकी जो लेंथ है बहुत ही ज़्यादा बड़ी है और आप लोग समझ ही रहे होंगे जो मैं बड़ी लेंथ का इशारा कर रहा हूँ वो किस तरफ है।
बाकी मैं डिटेल में यहाँ पर नहीं बताना चाहूँगा। और इस बाइक की जो टेल लाइट है वो काफ़ी सिंपल और सोबर रखी गई है। 125 सीसी का जो मार्केट है उसमें आपको इसी तरह की टेल लाइट ऑफर की जाती है इस ब्रांड की तरफ से। लेकिन फिर भी Bajaj वालों ने इसकी टेल लाइट की डिज़ाइन इतनी भी ज़्यादा ख़राब नहीं रखी है, बहुत ही अच्छी रखी है। बाकी इस बाइक के अगर लाइटिंग डिपार्टमेंट के बारे में बात करें तो फ्रंट में आपको जो हेडलाइट्स है वहाँ पर हेलोजन बल्ब ऑफर किया जा रहा है, लेकिन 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 साथ ही के साथ आपको फ्रंट में एलईडी डीआरएल्स भी ऑफर किए जा रहे हैं। एलईडी का यूज फाइनली Bajaj वालों ने किया है अपनी इन लोअर सेगमेंट की बाइक्स में, और जिसके कारण इस बाइक का जो फ्रंट का लुक है इस एलईडी डीआरएल के कारण वो बहुत ही ज्यादा अच्छा दिख रहा है। इस बाइक के लुक्स को बहुत ही ज्यादा एनहांस कर दी है। इस बाइक को जब आप लोग देखोगे तो इसके फ्रंट के लुक से ही आप लोग पहचान जाओगे कि ये ct 125x है। बाकी पीछे की जो टेल लाइट्स है उसमें भी आपको हेलोजन बल्ब का यूज देखने मिलता है, और बाइक के जो टर्न इंडिकेटर्स है फ्रंट के और रियर के दोनों के सभी में आपको हेलोजन बल्ब का ही यूज देखने मिलता है। तो इन शॉर्ट इस बाइक में कंप्लीटली आपको हेलोजन बल्ब का यूज देखने मिलता है। सिर्फ और सिर्फ फ्रंट के जो डीआरएल है उसमें आपको एलईडी लाइट्स का यूज देखने मिल जाता है। अब बात करते हैं इस बाइक के टायर, ब्रेक्स और सस्पेंशन के बारे में। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट से। तो फ्रंट में जो टायर आपको देखने मिल रहा है ये आपको 80 बाय 100 सेक्शन का देखने मिलता है, जिसमें आपको 17 इंच का अलॉय व्हील ऑफर किया जा रहा है। गाइस अलॉय व्हील आपको इस बाइक में ऑफर कर रहे हैं, जिसके कारण जो टायर के लुक्स है वो भी इस बाइक के लुक्स को कहीं ना कहीं एनहांस करते हैं। Bajaj वालों ने यहाँ पर स्पोक व्हील ऑफर नहीं किए इस बाइक के साथ। तो गाइस आप लोग जब इस बाइक को देखोगे तो एक बात के मन में जरूर आएगी कि Bajaj वालों ने यहाँ लुक्स के मामले में कहीं पर भी इस बाइक में कोई कमी नहीं रखी है। जहां जहां वो लोग इस बाइक के लुक्स को एनहांस कर सकते थे उन्होंने अपनी पूरी कोशिश की है। वहीं बात करें इस बाइक के फ्रंट ब्रेक के बारे में तो गाइस फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक भी मिलती है और ड्रम ब्रेक का भी ऑप्शन देखने मिलता है। फिलहाल अभी आप लोग देख रहे हो ये ड्रम वेरिएंट है, इसमें आपको डिस्क वेरिएंट भी देखने मिलता है जो कि आपको 240 mm डायमीटर के साथ इसकी फ्रंट की डिस्क ब्रेक ऑफर की जाती है। लेकिन फिलहाल आपको ड्रम ब्रेक यहाँ पर देखने मिलता है जो कि 130 mm डायमीटर के साथ ऑफर किया जाता है। वहीं बात करें फ्रंट के सस्पेंशन के बारे में तो फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन ऑफर किए जाते हैं इस बाइक के साथ। अब चलते हैं पीछे की तरफ, तो पीछे का जो टायर है वो आपको 100 बाय 90 सेक्शन का देखने मिलता है, जिसमें भी आपको 17 इंच का ही अलॉय व्हील ऑफर किया जा रहा है। 17 इंच का अलॉय व्हील है तो इस बाइक की जो हाइट है वो भी आपको काफी बेहतरीन देखने मिलती है। वहीं बात करें पीछे के ब्रेक के बारे में तो पीछे जैसे कि मैंने बताया सिर्फ और सिर्फ ड्रम ब्रेक ही आपको इस बाइक के साथ मिलेगा। डिस्क ब्रेक का कोई ऐसा वेरिएंट नहीं है जिसमें आपको पीछे डिस्क ब्रेक मिले। सिर्फ फ्रंट में ही आपको दो ऑप्शन देखने मिलते हैं, या तो डिस्क या तो ड्रम। पीछे का ये जो ड्रम है ये आपको 130 mm डायमीटर के साथ देखने मिल जाता है। वहीं बात करें पीछे के सस्पेंशन के बारे में तो पीछे आपको ड्यूअल शॉक एब्जॉर्बर देखने मिलते हैं विथ नाइट्रोक्स। जी हाँ गाइस, विथ नाइट्रोक्स के साथ आपको ये दोनों ही शॉक एब्जॉर्बर देखने मिलते हैं। तो गाइस कंफर्टनेस के मामले में भी इस बाइक में कोई कमी नहीं रखी गई है। जब भी इस बाइक को आप लोग ऐसे ऑफ रोड पे चलाओगे तो इस बाइक के जो सस्पेंशन है बहुत ही अच्छे वर्क करेंगे।
इस बाइक को पर्सनली मैंने भी चलाया है। इसके जो सस्पेंशन है काफ़ी सॉफ्टर साइड रखे गए, ज़्यादा हार्ड भी नहीं है ना ज़्यादा सॉफ्ट है, तो आपको कहीं से भी कोई भी तकलीफ नहीं होगी जब इस बाइक को आप लोग खराब रास्ते पर भी चलाओगे। बात करें इस बाइक के चेसी फ्रेम के बारे में तो इसमें आपको स्क्वायर ट्यूब वाला सेमी डबल क्रेडल वाला फ्रेम देखने मिलता है, जो कि Bajaj का बहुत ही बेहतरीन वाला चेसी फ्रेम है। बाकी इस बाइक का जो फ्रंट व्हील ट्रैवल है वो आपको 125 mm का देखने मिलता है और जो रियर व्हील ट्रैवल है वो आपको 100 mm का देखने मिल जाता है। अब बात करते हैं इस बाइक के हार्ट के बारे में, यानी कि इस बाइक के इंजन के बारे में। तो गाइस इस बाइक में जो आपको एग्जैक्ट डिस्प्लेसमेंट ऑफर किया जा रहा है वो है 124.4 सीसी का। ये engine single cylinder four stroke two valve के साथ आपको ऑफर किया जाता है। एसओ एच सी टाइप वाला ये इंजन है, यानी कि सिंगल ओवरहेड कैमशाफ्ट वाला इंजन। इसमें भी आपको Bajaj की खुद की टेक्नोलॉजी DTSI technology के साथ ये इंजन आपको ऑफर किया जा रहा है। बाकी इसमें फ्यूल सिस्टम में आपको इंटेलिजेंट कार्बोरेटर देखने मिलता है। फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी आपको इस बाइक में नहीं ऑफर की जाती है। एयर कूलिंग के साथ आपको ये इंजन ऑफर किया जा रहा है। इस इंजन की अगर मैक्सिमम पावर और मैक्सिमम टॉर्क के बारे में बात करें तो 10.9 एचपी का आपको मैक्सिमम पावर ये बाइक निकाल के देती है 8000 आरपीएम पर, और जो मैक्सिमम टॉर्क है वो आपको 11 न्यूटन मीटर का देखने मिलता है 5500 आरपीएम पर। तो परफॉर्मेंस के मामले में भी आपको कोई भी कमी नहीं देखने मिलेगी इस बाइक में। 125 सीसी की बाइक है, लेकिन पावर्स के मामले में बहुत ही अच्छा काम किया Bajaj वालों ने। और गाइस ये इंजन डायरेक्टली आपको बी एस सिक्स नॉर्म के साथ ऑफर किया जाता है। बात करें इस इंजन के ट्रांसमिशन के बारे में तो फाइव स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आपको इस बाइक का गियर बॉक्स ऑफर किया जा रहा है, यानी कि नंबर ऑफ गियर्स आपको इस बाइक में फाइव देखने मिलते हैं। और गियर आपको किस प्रकार डालने हैं उसकी इमेज आप लोग ये देख सकते हो, इसका जो गियर पैटर्न है वो किस तरह है। इस बाइक के अगर टॉप स्पीड और माइलेज के बारे में बात करें तो गाइस इस बाइक की जो टॉप स्पीड है वो आपको इजीली 96 से लेकर 100 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड इजीली ये बाइक आपको निकाल के दे देगी। और वहीं बात करें इस बाइक के माइलेज के बारे में तो गाइस कंपनी ऐसे क्लेम करती है इस बाइक में आपको करीबन 60 से लेकर 65 किलोमीटर पर लीटर का गाइस माइलेज मिलेगा। जी हाँ गाइस 60 से लेकर 65 किलोमीटर पर लीटर का माइलेज ये अपने आप में ही एक कमाल है। आज के तारीख में जहां पेट्रोल की प्राइस आसमान छू रही है, वहां पर अगर इस तरह का माइलेज अगर सभी बाइक्स में मिले तो क्या ही बात होगी। और I am damn sure ऐसे जितने भी लोग होंगे उन्हें इस बाइक का जो माइलेज है वो पसंद आया ही होगा। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर से बताना। अब बात करते हैं इस बाइक के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। तो गाइस यहाँ पर थोड़ी सी कमी कर दी, क्योंकि इस बाइक में आपको गाइस एनालॉग कंसोल देखने मिलता है, जिसमें स्पीडोमीटर, ऑडोमीटर, फ्यूल गेज सभी आपको एनालॉग में ही देखने मिलते हैं और बहुत ही बेसिक कंसोल आपको इस बाइक में ऑफर किया जा रहा है। Bajaj वालों को यार यहाँ पर थोड़ी सी कमी नहीं करनी चाहिए थी, थोड़ा सेमी डिजिटल ही दे देते यार, जिस पर स्पीडोमीटर डिजिटल दे देते, बाकी टेकोमीटर वगैरह ये सब एनालॉग में दे देते तो क्या ही उनका चले जाता था। लेकिन कोई नहीं गाइस, थोड़ी बहुत तो कमी यार Bajaj वाले डेफिनेटली करेंगे ही। इस बाइक के कुछ फीचर्स के बारे में गाइस बात करें तो इसमें आपको यूएसबी चार्जिंग का ऑप्शन देखने मिल जाएगा, ए एच ओ देखने मिलेगा इसकी फ्रंट की हेडलाइट्स में।
यानी कि ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स ऑन वाला फीचर, पिलियन फुटरेस्ट देखने मिलते हैं, इलेक्ट्रिक स्टार्ट का ऑप्शन देखने मिल जाता है। इन सब फीचर्स को अगर देखें तो Bajaj वालों ने डेफिनेटली इस बाइक में बहुत ही अच्छा काम किया है। बात करें इस बाइक की कुछ डायमेंशन और वेट कैपेसिटी के बारे में तो गाइस इस बाइक की जो सीट हाइट है वो है 810 mm की। वहीं बात करें इस बाइक के व्हील बेस के बारे में तो काफी बड़ा व्हील बेस है गाइस, 1285 mm का व्हील बेस आपको इस बाइक में ऑफर किया जा रहा है। और इस बाइक की जो सीट लेंथ वो है करीबन 700 mm की। अब फाइनली बात करते हैं इस बाइक के प्राइस के बारे में तो गाइस जो मैं प्राइस आप लोगों को बता रहा हूँ ये ऑन रोड मुंबई प्राइस बता रहा हूँ। अगर आप लोगों को जानना है कि आपके सिटी में इस बाइक की क्या प्राइस होगी तो मुझे कमेंट करके पूछ लेना, मैं हर एक कमेंट का रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। अगर यहाँ कमेंट नहीं भी करता हूँ तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी पूछ सकते हो, मैं इंस्टाग्राम पे तो डेफिनेटली आपको जरूर से रिप्लाई करूंगा ही करूंगा। तो Bajaj की इस ct 125x की जो ऑन रोड मुंबई प्राइस है वो है ड्रम वेरिएंट के लिए 87,500 रुपीज और जो डिस्क वेरिएंट है उसकी जो ऑन रोड मुंबई प्राइस है वो है 91,000। तो काफ़ी सही प्राइस रखी गई, जिस हिसाब से इस बाइक में फीचर्स आपको मिल रहे हैं, जो लुक्स मिल रहे हैं, जो माइलेज ये बाइक आपको निकाल के दे रही है, उसके अकॉर्डिंग अगर इस बाइक की प्राइस देखें तो गाइस मुझे ऐसा लगता है इससे बेहतर चॉइस आपको शायद ही मिलेगी। इस बाइक को यार आप लोग मेरे बोलने पे एक बार शोरूम पर जाकर जरूर देखना, इस बाइक के लुक्स में और फीचर्स में कहीं पर भी कोई भी आपको कमी नहीं देखने मिलने वाली है। बाकी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना यार, लाइक की बहुत ज़्यादा आप लोग कंजूसी करते हो तो लाइक जरूर करके जाना। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।